Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। सरहुल उत्सव में शामिल हुए मुख्यमंत्री hemant सोरेन। सरहुल को लेकर सुबह से ही Jharkhand की राजधानी Ranchi में चहल पहल तेज है। सरहुल शोभा यात्रा को लेकर सभी आदिवासी हॉस्टल व समिति सदस्यों ने पूर्व में ही तैयारियां पूरी कर ली गई है। मुख्यमंत्री सरहुल पर्व को लेकर आदिवासी हॉस्टल पहुंच चुके हैं। CM Hemant Soren सीरम टोली स्थित आयोजन स्थल पर भी पहुंचे, साथ ही सभा को संबोधित भी किए। बता दें कि सभी चौक चौराहे पर ढोल नगाड़ा व झंडे की रौनक देखने बन रही है। वहीं केंद्रीय सरना समिति के केंद्रीय कार्यालय ने सरहुल शोभा यात्रा में शामिल होने को लेकर दिशा निर्देश भी जारी किया है। शोभा यात्रा में महिलाएं लाल पाड़ साड़ी एवं पुरुष धोती गंजी में शामिल होंगी। पारंपरिक वाद्य यंत्र ढोल नगाड़ा मांदर के साथ शामिल हो। मास्क एवं सैनिटाइजर का प्रयोग अवश्य करें। प्रत्येक गांव के मौजा दल अपने अपने खोड़ा की स्वयं निगरानी करेंगे। शोभा यात्रा में शामिल खोड़ा दल दोनों तरफ से रस्सी बनाकर घेरा बना ले एवं दूसरे दल में जाने से बचे। बाहरी व्यक्तियों को अपने खोड़ा में शामिल नहीं करेंगे। Jharkhand में दो तीन की संख्या में ही मिल रहे कोरोना मरीज। Jharkhand में अब दो तीन की संख्या में ही कोरोना के दैनिक मामले मिल रहे हैं। इस माह की बात करें तो एक अप्रैल को तो पूरे राज्य में महज एक नया संक्रमित धनबाद में मिला था। वहीं दो अप्रैल को पूरे राज्य में सिर्फ लातेहार में दो तथा खूंटी में एक नए केस मिले। राज्य में अब एक्टिव केस की संख्या घटकर चौवालीस हो गई है। इसमें बाईस एक्टिव केस सिर्फ Ranchi में है। वहीं पूर्वी सिंहभूम में सात, धनबाद में छः, खूंटी में चार, कोडरमा तथा लातेहार में दो दो तथा खूंटी में एक संक्रमित हैं। बता दें Jharkhand में वर्तमान में कोरोना के संक्रमण की बात करें तो दस जिलों में पिछले दो सप्ताह से नया केस नहीं मिला है। मौत के आगोश से पानी निकालकर प्यास बुझाते मासूम बच्चे। भले ही शिक्षा विभाग ने स्वच्छ विद्यालय स्वस्थ बच्चे अभियान की शुरुआत एक अप्रैल से कर दी हो, लेकिन Ranchi जिले के ग्रामीण क्षेत्र में कई विद्यालय ऐसे हैं जहां आज भी हमारे बच्चे पानी पीने के लिए जान जोखिम में डाल देते हैं। हालात ऐसी होती है कि सावधानी हटी दुर्घटना घटी वाली स्थिति बन जाती है। बता दें Ranchi जिले के बेड़ों के सेरो गांव से कुछ ऐसी ही तस्वीर सामने आई है, जहां छोटे छोटे बच्चे खुले कुआं से लकड़ी के पट्टे पर खड़े होकर पानी भर रहे हैं। बेशक रोंगटे खड़े कर देने वाली तस्वीर है, लेकिन क्या करे, जल संकट के बीच प्यास तो बुझानी पड़ेगी। बच्चे जोखिम उठाते हैं और अपनी गले को तर करते हैं।
Jharkhand में लू के बीच लोहरदगा से Ranchi तक छाया कोहरा। लू के थपेड़े के साथ आसमान में कोहरे का नजारा। इन दिनों Jharkhand में मौसम का अभूतपूर्व मिजाज देखने को मिल रहा है। राज्य के आधा दर्जन जिले लू की चपेट में है। तापमान 40 डिग्री पर है। कई जगह पारा इसके पार भी है। दूसरी ओर सुबह से आकाश में कोहरा भी देखा जा रहा है। बता दें, रविवार की सुबह लोहरदगा से Ranchi तक नज़ारा ऐसा दिखा। कई इलाकों में सुबह कोहरा छाया रहा, वह भी इतना घना कि सामने आ रहे वाहन को देखना मुश्किल था। मांडर टोल प्लाजा के पास तो कोहरे के चलते तीन वाहन टकरा गए और दो लोग घायल भी हो गए। Jharkhand में लू को लेकर येलो अलर्ट जारी। Jharkhand में आज सोमवार एवं मंगलवार को लू चलने के आसार है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि Jharkhand के गढ़वा, पलामू, लातेहार, चतरा और गिरिडीह जिले में चार व पाँच अप्रैल को कहीं कहीं लू चल सकती है। इसे लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। वैसे अन्य जगहों पर मौसम शुष्क रहेगा और आसमान मुख्यतः साफ रहने की संभावना है। मॉर्निंग वॉक कर रहे शख्स पर अपराधियों ने चलाई गोली। Jharkhand में अपराधियों के हौसले बुलंद हैं। सोमवार की सुबह Ranchi जिले के बेड़ो प्रखंड में मॉर्निंग वॉक कर रहे बलकू बड़ाइक पर अपराधियों ने गोली चला दी। हालांकि झटका दे देने के कारण गोली नहीं चल सकी और बलकू बाल बाल बच गए। बता दें, इस दौरान अपनी जान बचाने के लिए बलकू अपने घर की तरफ दौड़े, जबकि अपराधी Ranchi गुमला मार्ग की तरफ स्कूटी से भाग खड़े हुए। खबर मिलते ही पुलिस ने उनका पीछा किया और अपराधी को गिरफ्तार कर लिया गया। 1932 का खतियान लागू नहीं हुआ तो होगा चरणबद्ध आंदोलन। Jharkhand में 1932 खतियान लागू करने को लेकर शिबू सोरेन जनजातीय इंटर कॉलेज स्टेडियम में बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रोम के नेतृत्व में जन आक्रोश महासभा का आयोजन किया गया। इसमें विभिन्न प्रखंड से सैकड़ों की संख्या में आदिवासी महिला व पुरुष परंपरागत हथियार के साथ पहुंचे थे। बता दें, सिद्धू कान्हू की प्रतिमा की पूजा कर लोबिन ने महासभा को संबोधित करते हुए राज्य सरकार पर तीखा प्रहार करते हुए चुनाव के दौरान किए गए वादों को याद दिलाते हुए कहा कि राज्य की जनता के साथ जो वादा किया है उसे पूरा करना होगा, अन्यथा 1932 के खतियान लागू करने को लेकर चरणबद्ध आंदोलन होगा। हमारी लड़ाई पार्टी की लड़ाई नहीं है, हम राज्य के मूलवासी की जल जंगल व जमीन को बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं। राजधानी Ranchi में आज निकलेगी शोभा यात्रा। Ranchi में सोमवार को सरहुल शोभा यात्रा निकाली जाएगी। इसके मद्देनजर Ranchi जिले में 121 मजिस्ट्रेट, 100 से अधिक पुलिस पदाधिकारी और 1500 से अधिक पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति की गई है। पूरे शहर को छह जोन में बांटकर गश्ती दल को तैनात किया गया है। वहीं ग्रामीण इलाकों में चौंतीस महत्वपूर्ण स्थानों पर मजिस्ट्रेट व जवानों की प्रतिनियुक्ति की गई है।
पंचायत चुनाव में प्रोबेशनरी अफसरों को बनाया जाएगा निर्वाची पदाधिकारी। पंचायत चुनाव को लेकर कुछ जिलों में परीक्षमान उप समाहर्ताओं को निर्वाची पदाधिकारी बनाया जाएगा। जिलों में उप समाहर्ताओं की कमी के कारण यह निर्णय लिया गया है। बता दें, जिलों की ओर से राज्य निर्वाचन आयुक्त के समक्ष यह समस्या रखी गई थी। इसके लिए राज्य निर्वाचन आयुक्त ने सहमति दे दी है। इस तरह छठी जेपीएससी के नवनियुक्त उप समाहर्ताओं को तैनात किया जाएगा। Jharkhand ही नहीं, नेपाल, भूटान और बांग्लादेश में भी सरहुल मनाया जाता है। नेपाल, भूटान और बांग्लादेश में धूमधाम से सरहुल पर्व मनाया जाता है। नेपाल के बेचन उरांव जाने माने साहित्यकार, लेखक और अनुसंधानकर्ता हैं। वह नेपाल के उरांव आदिवासी जनजाति प्रतिष्ठान के अध्यक्ष भी हैं। बेचन उरांव बताते हैं कि नेपाल के उरांव कुड़ुख आदिवासी सिंधु घाटी से पलायन कर रोहतासगढ़ पहुंच चुके थे, फिर वहां से पलायन कर नेपाल पहुंचे। नेपाल में इनकी आबादी करीब एक लाख है। यहाँ सरहुल पर्व को खद्दी पबनी कहा जाता है। इन दिन नेपाल के उरांव मूल रूप से धरती माता, प्रकृति देवता पच्चो अयो पचवाल आलर पुरखों की पूजा करते हैं। धनबाद नगर निगम के 18,400 होल्डिंग नंबर निकले फर्जी। नगर निगम में होल्डिंग में फर्जीवाड़ा का मामला सामने आया है। यहाँ बहत्तर हजार होल्डिंग में से 18,400 फर्जी निकली है। नगर निगम की कार्य एजेंसी श्री पब्लिकेशन के सर्वे में यह खुलासा हुआ है। एजेंसी ने दावा किया है कि नगर निगम ने बहत्तर हजार होल्डिंग धारकों की सूची सौंपी थी। सर्वे में 18,400 होल्डिंग फर्जी निकली। अड़तालीस हजार उपभोक्ता होल्डिंग टैक्स दे रहे हैं। नगर निगम व नगर विकास विभाग को इसकी सूची सौंप दी गई है। पार्टी से निकाल सकते हैं, माटी से नहीं, लोबिन हेम्ब्रम। बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि सरकार बनने से पहले राज्य में 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीय नीति लागू करने की बात कही गई थी। जनता से किया गया यह वादा पूरा करना होगा, अन्यथा चरणबद्ध आंदोलन होगा। हमें पार्टी से निकाल सकते हैं, लेकिन माटी से नहीं। हम माटी की लड़ाई लड़ रहे हैं। 1932 के खतियान आधारित स्थानीय नीति लागू करने को लेकर 5 अप्रैल को घर से विदा लूंगा। जब तक इसकी मंजूरी नहीं मिलती घर नहीं लौटूंगा। श्री हेम्ब्रम रविवार को बोरियो स्थित शिबू सोरेन जनजातीय इंटर कॉलेज स्टेडियम में जन आक्रोश महासभा को संबोधित कर रहे थे। नेतरहाट स्कूल में नामांकन के लिए Jharkhand का निवासी अनिवार्य। नेतरहाट आवासीय विद्यालय नेतरहाट में नामांकन प्रक्रिया में वर्ष 2022 से बदलाव होगा। विद्यालय में नामांकन के पूर्व विद्यार्थियों द्वारा जमा आवासीय प्रमाण पत्र का सत्यापन कराया जाएगा। इसके लिए स्कूल प्रबंधन द्वारा अवनामांकन के लिए चयनित विद्यार्थियों का निवास प्रमाण पत्र संबंधित जिला के उपायुक्त को भेजा जाएगा। विद्यार्थी द्वारा जमा प्रमाण पत्र के सत्यापन के बाद ही नामांकन लिया जाएगा।
Ranchi एयरपोर्ट पर एक ही नंबर की दो कार। Ranchi एयरपोर्ट पर उस समय लोग हैरत में पड़ गए जब एक ही नंबर के दो कार पार्किंग में खड़े मिले। इसकी सूचना एयरपोर्ट थाने को दी गई। थाने की पुलिस मौके पर पहुंची और दोनों कारों को जब्त कर थाने ले आई। जांच के दौरान एक कार का मालिक तो सामने आ गया, लेकिन दूसरी कार का मालिक अब तक गायब है। जानकारी के अनुसार रविवार की शाम एयरपोर्ट पुलिस को किसी व्यक्ति के द्वारा सूचना दी गई कि एयरपोर्ट की पार्किंग में दो कार पार्क किए गए, जिनके नंबर एक ही हैं। थाना प्रभारी को हटाने की मांग को लेकर सिमरिया बंद। Jharkhand के चतरा में सिमरिया अनुमंडलीय मुख्यालय के पुराना अखाड़ा बाजार टांड पूजा समिति के सदस्यों के साथ थाना प्रभारी अविनाश कुमार का दुर्व्यवहार का मामला तूल पकड़ लिया है। पूजा समितियों के आह्वान पर सिमरिया बंद कर दिया गया है। समिति के सदस्य एवं विभिन्न राजनीतिक दलों के कार्यकर्ता धरना पर बैठ गए हैं। उनका कहना है कि जब तक थाना प्रभारी को यहां से हटाया नहीं जाता तब तक सिमरिया बंद रहेगा और रामनवमी जुलूस व झांकी की तैयारी स्थगित रहेगी। धरना का नेतृत्व भाजपा किसान मोर्चा के जिला अध्यक्ष कुमार शुभम सिंह और जिला परिषद के पूर्व उपाध्यक्ष सह भाजपा नेता देवनंद साहू संयुक्त रूप से कर रहे हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.